हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे यूकट एप्लीकेशन के अंदर स्प्लिट और ट्रिम कैसे कर सकते हैं, जहां पर स्प्लिट से क्या होता है और ट्रिम से क्या होता है और कहां आपको यूकट एप्लीकेशन में मिलेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो, जहां पर हम क्या करेंगे, यूकट एप्लीकेशन को जो है ओपन कर लेते हैं, प्लस पर क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देंगे और दो तीन वीडियो जो है सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक किया, यहाँ पर हमने एक वीडियो, एक वीडियो और एक ही वीडियो पर सिलेक्ट करके तीर पर क्लिक कर दिया। तीर पर क्लिक करने के बाद आपकी जो वीडियो है यहाँ पर शो होने लग जाएगी, जहाँ पर आपको यहाँ पर अभी ध्यान देना होगा। ओके, तो यहाँ पर ट्रिम से क्या होता है, स्प्लिट से क्या होता है। तो अभी समझो आपको जो है ना मिडल का पार्ट काटना है। ओके, समझो मुझे इसका इधर का मिडल का पार्ट करना है, काट काट काटना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्प्लिट करेंगे। स्प्लिट आपको दो तरीके से मिलेगा, एक शॉर्टकट तरीके से, एक लॉन्ग कट तरीके से। तो पहले मैं आपको लॉन्ग कट तरीका बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो वीडियो है, अगर मुझे इसे स्प्लिट करना है तो मैं यहाँ पर ट्रिम कर क्लिक करूँगा। यहाँ पर ये जो वीडियो है आपको दिख जाएगी, जहाँ पर यहाँ पर स्प्लिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जो है स्प्लिट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर इसको ऑरेंज वाले को जहाँ पर लेके जाएंगे वहाँ पर आप रखें, रखने के बाद टिक पर क्लिक करें और ये जो है स्प्लिट हो जाएगा। ठीक है, ये है लॉन्ग, मतलब लॉन्ग कट। अभी आपको शॉर्टकट बताता हूँ। शॉर्टकट ये है कि आपको इस वीडियो के ऊपर एक बार टैप कर देना है। टैप करोगे तो आपके सामने आ जाएगा स्प्लिट, जहाँ पर आपको जो पार्ट स्प्लिट करना है वहाँ पर आपको ले जाना है और यहाँ पर एक बार टैप कर देना है, सिंपल। ओके, और यहाँ पर एक बार, अम, जो पार्ट है एंड का जो आपको काटना है वहाँ पर एक बार वापस स्प्लिट पर क्लिक करेंगे तो जो बीच का पार्ट है वो ऑटोमेटिक जो है चेंज हट जाएगा, डिलीट पर क्लिक करेंगे तो। तो यहाँ से आप ऐसा अनवांटेड चीज़ें जो हैं हटा सकते हैं स्प्लिट के थ्रू। और ट्रिम के थ्रू क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। स्प्लिट तो आपने सीख लिया, स्प्लिट के थ्रू जो आपने दो एक वीडियो एक क्लिप को दो क्लिप बनाना सीखा, जहाँ पर दो क्लिप से आप जो है वो जो क्लिप है जो आपको रिमूव करना है मिडल का पार्ट वो कैसे कर सकते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। अब हम सीखते हैं कि ट्रिम कैसे किया जाए और ट्रिम से क्या होता है। तो यहाँ पर अगर आपको किसी भी वीडियो को ट्रिम करना है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखता है ट्रिम का, वहाँ पर टैप करोगे तो यहाँ से आप जो है दोनों साइड से जो है आप इसे छोटा कर सकते हैं। ओके, ट्रिम मतलब आप जो है वीडियो को छोटा करते हैं आगे से पीछे से, जहाँ से आपको करना है कर सकते हैं, पीछे से भी कर सकते हैं, आगे से भी कर सकते हैं। जहाँ पर आपकी जो मेन वीडियो है वो कहाँ से शुरू है वो आप ध्यान दीजिएगा। जहाँ पर यहाँ पर ट्रिम है, फिर यहाँ पर आपको कट का ऑप्शन देखने मिलता है, जहाँ पर आपको मिडल का पार्ट इधर से काटना है तो आप इधर से भी काट सकते हैं कुछ इस तरीके से चूज़ करके। ओके, ये भी आपको एक देखने मिलता है। ओके, तो इस तरीके से आप जो है ट्रिम और स्प्लिट यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको इसके वीडियो के अंदर कट भी सिखा दिया।
जहाँ पर आपका जो वीडियो का अनवांटेड पार्ट होगा आप उसे रिमूव कर पाओगे। जैसे कि इस वीडियो में है, यहाँ पर टैप करूँगा, स्प्लिट करूँगा, स्प्लिट करके यहाँ पर टैप करके स्प्लिट करके बीच का अनवांटेड पार्ट मैं जो रिमूव कर सकता हूँ। जहाँ पर इसमें अनवांटेड नहीं था, बट मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताया। तो किस तरीके से आप जो है कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम लाते थे। कोई भी confusion हो तो आप मुझे comment सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।